वो आपको दिखाए एक बार कैमरा पैन करके तो आप देखेंगे जहाँ तक भी हमारा कैमरा जाएगा उसके बाद आपको कहीं भी ऐसी जगह नज़र नहीं
कार्रवाई नहीं करी। बार बार जाते हैं सरपंच के पास झूठा आश्वासन देकर हमें।
सही सी सरपंच कना जा सरपंच दे दे गोली। आ करवा करवा जिला परिषद दिखना जा वो भी दे दे गोली। वो नु को नु गाल दिया पैसा यो नु को आया ना सी यो नु को मैंने उत लगा दिया वो गली में लगा दिया फलानी में लगा दिया उतना कुछ भी मदद नहीं मिली।
इसमें सरपंच की भी लापरवाही है थोड़ी बहुत क्योंकि उनको बार बार बोला गया है।
कई बार बच्चे गिर भी चुके हैं। एक बुज़ुर्ग आदमी यहाँ गिर गया था जिसमें उसकी डेथ हो गई थी।
प्लाट में जा ईंधन गोसा ने जा खेत में जा चाहे किते भी जाओ मार तो राह बंद हो चुकी।
और 75 परसेंट गाँव की भैंसें खराब हो रही हैं। आर्थिक कंडीशन
सारी दिक्कत है इस भाई लिकड़न कोई कोई रस्तो ये लेना बंद हो रहा हम तो पति। सरपंच कन तो दस बार हो आया सरपंच तो कोई जवाब ही ना दे रही है और खूब कित के लिकड़ा बता मार बालक लिकड़े गाड़ी लिकड़े डंगर।
परेशानी से आगे लिकड़ा तो पड़ोसी नहीं लिकड़न दी आगे गोटो लाग रो ऊंचो उठा दी और पीछे हमारे घर में पानी भरेगो ना हमारे पग टेकण की रस्तो भी।
समस्या ये आम रास्ता है आने जाने के लिए दिक्कत है कहीं से कहीं से ये दो किलोमीटर घूम जाते हैं।
नमस्कार State News Haryana में आपका स्वागत है। मैं हूँ अमित अमन। आज हम पहुँचे हैं बउआ गाँव के अंदर और आज यहाँ की समस्याएँ आपको दिखाने के लिए हम पहुँचे हैं। तो सबसे पहले आप शमशान घाट के जो हालात हैं वो देख सकते हैं मेरे साथ। आप यहाँ देखें कितनी बड़ी बड़ी अगर मैं घास की बात करूँ कांग्रेस घास भी यहाँ पे है और साथ साथ आप इसका जो हाल है वो आप देखें पूरे का पूरा। अगर मैं बात करूँ शमशान घाट की तो जहाँ भी आप नज़र घुमाएंगे मैं अपने सहयोगी से कहूँगा कि वो आपको दिखाए एक बार कैमरा पैन करके तो आप देखेंगे जहाँ तक भी हमारा कैमरा जाएगा उसके बाद आपको कहीं भी ऐसी जगह नज़र नहीं आने वाली है जहाँ पे कि आपको कुछ स्वच्छता दिखाई दे। आप पूरे के पूरे शमशान घाट का एक बार नज़ारा ले सकते हैं और जहाँ भी आपके नज़र जाएगी वहाँ तक आप देख पाएंगे कि शमशान घाट के जो हालात हैं वो बद से बदतर हो चुके हैं। हम गांव के जो यहाँ पे मौजूद आदमी हैं उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे और उन लोगों से पूछेंगे कि ये हालात होने का एक्चुअल में कारण क्या है। हमारे साथ एक मौजूद हैं गांव से ही, उनसे हम जान लेते हैं। सर आप बताएं ये जो आज हालात हो रखे हैं इसका कारण क्या है?
ग्राम पंचायत बहुआ है जी। हमने कई बार बच्चों से भी कहा और पंचायत से भी कहा कि भाई इसकी शमशान घाट की सफाई की जाए और उन्होंने कोई मतलब सुनाई नहीं की हमारी।
जी।
तो हमारी आपसे और गांव वालों से ये है कि हम सब बच्चे लाग लूग के उनकी सफाई करेंगे और कुछ एक टैलों की वो हमने पंच सरपंच से भी कही थी।
जी।
अब इसके साथ साथ जो नया शमशान घाट बनाया था उसके साथ साथ और इसके साथ साथ में वो टाइल बिछाई जाए वो भी नहीं की।
सरपंच से जब आपने कहा तो वहाँ से आश्वासन या जवाब क्या मिला?
बोले भाई करेंगे, लेकिन कह देता है करता नहीं, यह है।
हम्म हम्म। और भी लोग मौजूद हैं, उनसे भी हम जानने की कोशिश करेंगे। सर आप में से अगर कोई आगे आके बोलना चाहे तो एक बार आगे आए। आप बताएँ, जो ये हालात हैं इनका कारण आपको क्या लगता है? क्या सिर्फ बारिश की वजह से है या फिर लापरवाही भी इसके अंदर है?
भाई इसमें सरपंच की भी लापरवाही है थोड़ी बहुत, क्योंकि उनको बार बार बोला गया है काम करवाने के लिए, पर वो इसके प्रति वो नहीं करते हैं।
जी।
हाँ, और बारिश की भी
कि क्या गांव के अंदर भी ऐसे ही हालात हैं? अगर मैं बात करूं, क्योंकि ये तो एक सिर्फ शमशान है, गांव की अगर मैं गलियों की बात करूं या फिर और जो तरीके की चीज़ें जो गांव के अंदर आवश्यक चीज़ें होती हैं, क्या वहीं भी ऐसी हालत है?
वही भी ऐसी हालात। और ख़ासकर तो ये जैसे अपनी दुकान वाले हैं गांव में, ये यहाँ पर रोड के साथ में सब्जी डाल देते हैं ख़राब, तो उसको प्रति भी सरपंच के हम गए थे, लेकिन उन्होंने अब तक कुछ नहीं करवाया है।
जी। हम्म हम्म हम्म। जी। आप लोग जब जाते हैं तो सरपंच का जवाब क्या होता है?
सरपंच का जो होता है जी करवाएंगे, लेकिन वो कुछ करवाते तो है नहीं।
जी। तो पिछले पाँच साल में सिर्फ यही आप लोगों ने देखा कि आश्वासन सिर्फ, बाकी धरातल पे कुछ हुआ नहीं?
और पिछले पाँच साल में तो हमने ग्राउंड के ऊपर भी बच्चों के लिए बोला था, लेकिन अब तक कुछ नहीं हुआ।
जी।
बच्चे खुद से अपना रुपए घर से कैसे भी जुगाड़ करके लाते हैं और करवाते हैं।
जी।
और अब जैसे हमारे भाई सुरेश युवा पार्षद पोल स्टार स्कूल के चेयरमैन अब आए, इन्होंने बच्चों के प्रति रुझाव दिखाया है और इन्होंने ग्राउंड में काम करवाया है, जैसे गोड़ी मरवाई, ट्रैक का काम करवाना और पेड़ वगैरह बुआए।
हम्म हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। आप लोगों में से और कोई अपनी राय रखना चाहे तो एक बार आगे आ जाए जरा। आप बताएं सर, गांव के और शमशान घाट के जो हालात अभी बच्चे बता रहे हैं, क्या हकीकत यही है?
हाँ सर, हकीकत यही है।
जी।
सरपंच को बार बार बोला गया, बच्चों को बस तसल्ली देते हैं, काम करवाते नहीं। अभी हमारी पंचायत के चार लाख सत्तानवे हज़ार रुपये आ चुके हैं, पिछले छः सात महीने से आ चुके हैं, लेकिन अभी तसल्ली दे, लेबर नहीं है, ये नहीं है, अभी अकाउंट में नहीं आए हैं, अगर मैसेज आ गया अकाउंट में, कोई कार्रवाई नहीं करी।
जी।
बार बार जाते हैं सरपंच के पास, झूठा आश्वासन देकर हमें वहाँ से आना पड़ता है।
आने वाले समय में आप कैसा सरपंच चाहते हैं?
आने वाले सरपंच, आने वाले समय में हमें सरपंच आते हैं जो हमारे युवाओं का ध्यान रखे और हमारे गांव का और हमारे ग्राउंड के प्रति उनका थोड़ा रुझान हो और अच्छे से काम करवाए, ईमानदार होना चाहिए।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जितने भी लोगों से हमने बात करने की कोशिश की है, उनका कहना है कि सरपंच की तरफ से सिर्फ आश्वासन मिलता है। आगे भी हम चलेंगे और वहाँ भी देखने की कोशिश करेंगे कि गांव के और हालात क्या हैं। आगे की जो रिपोर्ट है वो भी हम आपको दिखाएंगे। अब हम आप पहुँचे हैं गांव के ही प्ले ग्राउंड में। बउआ गांव का जो प्ले ग्राउंड है उसके जो हालात हैं वो आप यहाँ देख पाएंगे। जो गांव के जवान बच्चे हैं, जवान तबका जो गांव का है उसको आप देख सकते हैं, उसने ही इस प्ले ग्राउंड का जो आज जो भी इन्होंने परिवर्तन किया है ग्राउंड के अंदर, यहाँ आप देख सकते हैं कि गोड़ियाँ वगैरह भी शायद लगाई गई होंगी और जिस तरीके से इन्होंने साफ़ सफाई करने की कोशिश की है वो इनका कहना है कि वो खुद इन्होंने की है। मैं अपने सहयोगी से कहूँगा कि पूरे ग्राउंड जो प्ले ग्राउंड है उसको आपको ये दिखाने की कोशिश करें। और यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ कम से कम साफ़ सफाई रखने की कोशिश ज़रूर की गई है। बच्चों के द्वारा जितना भी हो पाया वो उन्होंने किया है। तो यहाँ भी इन लोगों का कहना है कि ये इन्होंने पर्सनल तौर पे अपने किया है और उसके बाद में अभी इन्होंने एक क्लब बना दिया है अपने गांव की तरफ से और वो क्लब इन सब की निगरानी करेगा। आइए हम बच्चों से भी एक बार जान लेते हैं, जो जवान बच्चे यहाँ के हैं, जो यहाँ पे प्लेग्राउंड में खेलने वाले बच्चे हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। सर, आप ये बताएं कि जो आपने अभी इस प्लेग्राउंड को परिवर्तित किया है, पहले इसके हालात क्या थे और अब आप लोगों ने कैसे क्या किया?
पहले हालात भी कुल मिला के ठीक थे, लेकिन अब ज़्यादा ठीक हो गए। वहाँ से ऊंचाई थी तो वहाँ से ट्रैक पे पानी भर जाता था, उस वजह से आज कल हमने गोड़ी लगाकर और सारे बच्चों युवा हमारी टीम ने मिलकर कल इनको सफाई की अच्छे से और जो ऊंची नीची जगह थी उनको समतल किया।
तो आप लोग बता रहे हैं कि सरपंच की तरफ से कोई मदद नहीं मिल रही, तो आप लोगों की मदद कहाँ से हो रही है? और दूसरी बात, क्या आपने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि यहाँ पे आप एक क्लब का निर्माण कर चुके हैं, तो वो क्या है?
इनके क्लब हमारे युवा भाई साहब लगा लो या गुरुजी लगा लो, सुरेश बउआ से, उन्होंने हमें मोटिवेट किया और वो उनके हमारे सर के ऊपर हाथ है, वो हमें इस काम के लिए प्रोत्साहन कर रहे हैं।
जी।
किसी भी चीज़ की मदद है तो हम उनसे मिल रही है फ़िलहाल अभी।
जी। आने वाले समय में आप अपने इस प्लेग्राउंड को किस रूप में देखना चाहते हैं?
आने वाले टाइम में हम एक स्टेडियम के रूप में देखना चाहते हैं कि हमारा ग्राउंड आगे कई गांव में चर्चा हो हमारे गांव की, और उसके साथ साथ हमारे युवा बच्चों की वो थोड़ा प्रोत्साहन मिले, उससे और और ज़्यादा हम काम कर सके।
आप में से कोई और युवा अपने विचार रखना चाहता है?
भाई बोलो, कोई बात
आगे आए और अपने विचार रखें। जी, आप बताएं अपने ग्राउंड के बारे में।
भाई भाई बात सही थी, सरपंच कना जा सरपंच दे दे गोली आ करवा करवा, जिला परिषद दिखना जा वो भी दे दे गोली, वो नु को नु गाल दिया पैसा, यो नु को आया ना सी, यो नु को मैंने उत लगा दिया, वो गली में लगा दिया, फलानी में लगा दिया, उतना कुछ भी मदद नहीं मिल रही सरपंच कना तो। जो भी बालक करवा रहे हैं अपने खुद कना तो दो सौ दो सौ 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 रुपये मिला करने लग रहे हैं, सरपंच की तरफ तो कोई मदद नहीं आई लग।
आने वाले समय में क्या आप चाहते हैं कि किस तरीके का जो सरपंच है वो चुना जाए, या फिर दोबारा से आप ऐसे ही एक सरपंच को बिठाना चाहते हैं?
आने वाले समय में बालक ग्राउंड को काम करवावे, आगे बढ़ी बालक आगे खेलनी, अब ग्राउंड काम को ना रहो तो बालक आगे क्या पहुँचेगा, कहाँ भर्ती होंगे? अब पिछले शायद हमारी उसमें नौ बालक लग गया था, वो पाछा दो दो तीन तीन की एवरेज आ रही है ना। ग्राउंड सही रहो तो बालक आगे भी बढ़ी, कोच भी आओ है, खुद को ना स्प्रे मरवा दिया कि करवा दिया, सरपंच की तरफ तो कोई मदद नहीं आई बोले।
तो आप देख सकते हैं साफ साफ जो बच्चे हैं वो कह रहे हैं कि हमारा जो प्लेग्राउंड है वो खुद इन्होंने मिलके इसको जो भी परिवर्तन इसके अंदर किया है वो इन बच्चों के द्वारा किया गया है। और साथ साथ सरपंच के बारे में जो इन्होंने बताया कि जो शमशान घाट के हालात थे वो भी आप देख चुके हैं। और यहाँ प्ले ग्राउंड के अंदर भी खुद की तरफ से चाहे जो हो जाए वो अच्छा है, लेकिन उसके बाद में अगर सरपंच की बात की जाए तो वहाँ से कुछ भी देखने को यहाँ पे नहीं मिला है। बच्चे साफ साफ कह रहे हैं कि कौन कौन सी दिक्कतें इनको आ रही हैं। पिछली भर्तियों की बात करते हुए भी ये बता रहे हैं कि पहले कितना क्या हुआ था और आज की जो स्थिति है वो किस दौर में पहुँच चुकी है। अब हम गांव की एक और समस्या को उठाने वाले हैं, आइए आपको वहां भी ले चलते हैं। अब हम आ पहुँचे हैं बउआ गांव में ही मंदिर के पास में, जहां पे शीतला माता का मंदिर है। इनके जो गांव के दादा बोले जाते हैं, बाबा बोले जाते हैं, उनका मंदिर है, बाबा भैया का मंदिर है और साथ में ही महादेव का, शिव का मंदिर भी साथ में यहाँ पे मौजूद है। लेकिन जो यहाँ पे तालाब है, जो जोहड़ है, उसकी स्थिति क्या है वो आपके सामने है। मैं अपने सहयोगी से कहूँगा एक बार आपको थोड़ा आगे की तरफ नज़र डाल के वो दिखाएं कि यहाँ के जो हालात हैं वो कैसे हैं। और इस पानी के अंदर बताया जा रहा है कि जब मेला लगता है तो लोग इस पानी को पीते भी हैं, तो आप इस पानी को पीने लायक कहाँ तक समझते हैं वो आप देख सकते हैं। और आने वाला जो श्रद्धालु होगा, जो जिसकी आस्था यहाँ पे है, तो वो इस पानी को अपने मुंह के अंदर कैसे ले जाता होगा, सबसे बड़ी विडंबना है। आज जो गांव के लोग हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे भी हम इसी के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। सर आप बताएं, ये जो स्थिति है किस प्रकार से बनी हुई है और क्या-क्या दिक्कतें हो रही हैं इससे?
सब सबसे पहले यहाँ चारों तरफ गांव हैं, घर हैं गांव के, और यहाँ छोटे बच्चे हैं। कई बार बच्चे गिर भी चुके हैं। एक बुजुर्ग आदमी यहाँ गिर गया था जिसमें उसकी डेथ हो गई थी। इस पर्पज़ से भी इसका बड़ा भारी नुकसान होता है। सेकेंडली, हमारे यहाँ पर पशु हैं, इसके अंदर आते थे, भैंस वगैरह इसमें नहाती थी, जिससे उसकी गर्मी ख़त्म हो जाती थी और बहुत बड़ा बेनिफिट मिलता था। इस गंदगी की वजह से कोई भी भैंस इसके अंदर नहीं आ रही है और 75% गांव की भैंसें ख़राब हो रही हैं। आर्थिक कंडीशन में यहाँ पर बड़ा भारी नुकसान है। आफ्टर then यहाँ पर शिव मंदिर है जो कि पूरा गांव के आते हैं, भैया है, इसमें पूरे गांव की आस्था है। और ये शीतला माता का मंदिर है जहाँ पर कम से कम डेढ़ सौ गांव के आदमी आते हैं और बड़ी आस्था से आते हैं। इतनी भीड़ लगती है जिसको लिमिट नहीं है। उस कंडीशन में यहाँ पर कमेटी के बंदे खड़े रहते हैं कि कोई बच्चा या कोई ऐसे आदमी नहीं गिर जाए। इसके अंदर सभी आकर के माटी छाटते थे, जिसकी सबकी पुरानी आस्था थी। इस पानी को अपने माथे पर लगाते हैं, पुरानी आस्था चली आ रही है। इस पर्पज़ से मैं गवर्नमेंट से कई बार गुहार कर चुका हूँ कि इसकी छटाई की जाए ताकि इसका समाधान हो जाए और ये आर्थिक नुकसान होता है इस गांव का, वो होना बंद हो जाए।
सर कमी कहाँ रही है?
कमी हमारे ही पीछे सरपंच से यहाँ पर इंजन लगवाया गया, इसका पानी छिटवाया गया, बोला इसका हमें कर देंगे, इस छटाई हम कर देंगे। आफ्टर then पानी पानी निकाला गया और इसकी छटाई नहीं की गई।
सर आप लोगों में से अगर कोई आगे आगे बताना चाहे।
मैं बताऊँ।
जी बताइए।
भाई छटाई छटाई का पानी कटवाए का पैसा लेगो, छटाई का पैसा का यो सरपंच का है भाई मैं सच्चाई
जी।
ये भाई यार समाधान यो प्रशासन करे, कमेटी करे, वह उनकी मर्ज़ी।
और भी कोई अगर बोलना चाहे, इसके बारे में बताना चाहे। जी आप बताएँ, जो तालाब के हालात हैं वो कैसे हो गए ऐसे?
ये तालाब के हालात जी गंदा पानी है, इसमें बाँस पहले आ, आया करती, नहाया करती, स्वस्थ पानी रहा करता, बासियों में कोई बीमारी नहीं रहा करती। ये भी ये इस गंदे पानी के कारण बांसों में बीमारी आ गई और अड़ोस पड़ोस में घर रहते हैं, इन बच्चों में भी बीमारी आ गई। और साथ में हमारे गांव की एक पी है, इसका पानी भी ख़राब हो गया, इसको छटवाया जाए, साफ पानी डलवाया जाए, नहर का पानी। और इसके ये डंडे हैं, ये बिल्कुल डैमेज है, ये नया कराया जाए।
क्या आपने पहले इसके बारे में कभी सरपंच को या प्रशासन के किसी अधिकारी को बताया है?
हाँ, सरपंच को किया था जी।
जी।
सरपंच ने बोला मैं इसका गंदा पानी निकलवा दूंगा और साफ पानी डलवा दूंगा।
हम्म, हम्म। जी।
तो गंदा पानी एक बार निकलवा दिया था, आगे कोई कार्रवाई नहीं करी।
जी।
साफ पानी डलवाने की या डंडा करवाने का।
क्या चाहते हैं आप लोग अभी?
हम तो जी ये स्वस्थ पानी चाहते हैं यहाँ। ये शीतला माता मंदिर है, इस पे डेढ़ सौ गाँवों के आदमी आते हैं, नहाते हैं, पूजा पूजा करते हैं, मेला भरता है। यहाँ बहुत प्रॉब्लम है।
तो आप देख सकते हैं साफ साफ जो गांव वाले हैं वो आपको बता रहे हैं कि इस तालाब के कारण क्या क्या दिक्कतें सामने पेश आ रही हैं, तालाब के कारण क्या क्या परेशानियां हो रही हैं।
जी, इसमें नालियों का गंदा पानी जमा है, जिससे कि बहुत ज़्यादा बीमारियों का खतरा है और महामारी फैल रही है, पशु खराब हो रहे हैं, जिससे कि बहुत समस्या का सामना करना पड़ रहा है जी सभी ग्रामवासियों को।
जी।
इसके लिए हम प्रशासन और आला अधिकारियों को भी अवगत करा चुके हैं, दो बार सीएम विंडो पे शिकायत लगा चुके हैं और सरपंच को तो पता नहीं कितनी बार बोल चुके हैं, लेकिन हमारी कोई सुनवाई नहीं है और कुछ भी नहीं, आज तक किसी ने कुछ नहीं किया है यहाँ पे जी। हमारी ये दरख्वास्त है जी प्रशासन से या अधिकारियों से कि इस समस्या का समाधान करवाया जाए, इसकी निक, पानी की निकासी की जाए, जो गंदा पानी आ रहा है और इसमें साफ पानी को डलवाया जाए।
और साफ साफ इनका कहना है कि बारिश के समय में और ज़्यादा इस तरीके की जो दिक्कत है वो सामने आती है। और आप गंदगी का जो माहौल है वो देख चुके हैं। अब यहाँ पे जो गांव के पशु हैं उनको नहलाने के लिए पहले लाया जाता था, लेकिन अब जो स्थिति है इसके अंदर उनको भी यहाँ पे नहीं लेके आया जा सकता और उसके कारण भी काफ़ी दिक्कतें हैं। आसपास जो घर हैं उनको भी आप देख सकते हैं कि उनको कितनी दिक्कत इससे होती होगी खाना बनाते समय या वैसे भी रहने के अगर हम बात करें तो यहाँ पे रहना किस प्रकार से दूभर होता होगा वो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। अब हम बढ़ते हैं गांव की एक और आगे की जो जो समस्या है उसकी तरफ।
अब हम बउआ गांव के अंदर एक और समस्या आपके सामने दिखाते हैं। आप देख सकते हैं कि ये जो बउआ गांव से उच्चत की तरफ जो दूसरा गांव है वहां की तरफ जो रास्ता जाता है उसके हालात आप देख सकते हैं, बद से बदतर हालात हैं और पूरा का पूरा रास्ता गंदे पानी से, अगर हम कहें कीचड़ से, तो पूरा का पूरा रास्ता भरा हुआ है। आप शुरुआत से और अंतिम पड़ाव तक यहाँ पे देख सकते हैं, ये पूरा का पूरा जो रास्ता है वो इसी तरीके का है। पीछे की तरफ भी मैं अपने सहयोगी से कहूँगा कि वो आपको दिखाने की कोशिश करे, पीछे की साइड भी यही हाल है। पूरा का पूरा रास्ता आप देख सकते हैं किस तरीके से जो कीचड़ के अंदर भरा हुआ रास्ता है और यहाँ से इन लोगों को जाना पड़ता है। हर दिन यहाँ से इनका निकलना होता है। जो यहाँ पे हमारे साथ माताएं मौजूद हैं, इनसे भी हम पूछ लेते हैं कि क्या-क्या दिक्कतें इनको आती हैं। माता जी आप बताएं, इस रास्ते से क्या-क्या परेशानियां हो रही हैं?
पलाट में जा, ईंधन गोसा ने जा, खेत में जा, चाहे कितने भी जाओ, मार तो राह बंद हो चुकी हो।
जी।
घर से निकलता ही बंद हो सर, खेत ही बंद ही बंद। आके का पलाट में बड़ा तो उल्टा कर दी से।
सारी परेशानी से।
जी।
नो फिर इन्ने में निकला तो कदी उराक थर राख कोन्या, नो राख निकला थर राख कोन्या, बताइए कहाँ जा, घर के अंदर गोट दी हम तो।
हम्म, हम्म। जी। जी। तो कभी गांव में सरपंच वगैरह को बताया इसके बारे में?
खूब कहा है, खूब कहा है।
जी।
सरपंच भी दबवार हुआ रोज।
जी, क्या कहता है सरपंच?
सरपंच ने कहता कर देंगे कर देंगे, फिर उनको पलाणु नाइट को दिखड़ो नाइट को ये उत्तर दे दे।
अच्छा, करते नहीं है काम।
सरपंच कहता हम बहुत बार है करता नहीं, और आ रही से तो पैसा था हूँ
करते नहीं सरपंच तो कराए कोनी
हम्म, हम्म।
वो तो जान के ना कर रो, खूब पैसा आ रहा से उन।
हम्म। जी जी। माता जी आप बताएं, रास्ते से क्या क्या दिक्कतें हो रही हैं?
सारी दिक्कत है इस भाई लिकड़न कोई कोनी रस्तो ये लेना बंद हो रहा हम तो कति।
हम्म, हम्म।
सरपंच का अंदर क्या गड्ढो लिया
जी।
सरपंच कन तो दस बार हो आया, सरपंच तो कोई जवाब ही ना दे रही लेना। और खूब कित के निकला बता मार बालक निकले, गाड़ी निकले, डंगर कौन निकले उरा का।
नु कैसा आगे दो दरकार ए सचे नु भी कैसा आगे दो दरकार नु कह नु आगे दो
जी।
काका का प्लाटा में जा तो नु का दिस उल्टी हो लियो,
दरकार।
हम्म।
खेता में जा तो नु का उल्टी हो लियो, फिर जा कित का बता ये रास्ता परेशानी खूब है री हमने छिक।
सरपंच नु कैसे दो आगे खुली थारी दो आगे
हाँ सरपंच नु का साग जो खुली से थारी। हाँ तो माना खूब परेशानी है री से कित का निकला बतायो किचड़ भरो दिखा सब नहीं। हाँ हाँ घर में ही घुट
हम तो घर के अंदर गुट गया
जी।
रहा सा।
माता जी आप बताएं क्या क्या परेशानियां हो रही हैं?
ये परेशानी तो आपने दिख रही, सुबह तो उठते उरान चला उरा तो बंद जावा कितने नू घूम का आवा तो परात रोक दी, नू घूम का आवा नू नस रोक दी, जा कितके मारा तो होई निकास होई बंद है रास्ता सरपंच करे कोन्या फिर के करा।
जी।
हम्म?
तो दिखते हैं, आप देख सकते हैं कि साफ साफ दिखते हैं यहाँ पे।
पंचायत तो कोई जवाब ही नहीं देती,
आप लोगों में से अगर कोई बोलना चाहे तो आगे आ सकता है।
क्या और बोल देगी दो बुढ़ी।
बोले तो बोल जाओ सारी बोल जाओ बुढ़ी परेशान।
आ जाओ माता जी, यहाँ आ जाओ। जी माता जी बताइए क्या क्या परेशानी है?
परेशानी से आगन लिकड़ा तो पड़ोसी नहीं लिकड़न दी, आगे गोटो लाग रो ऊंचो उठा दी और पीछे हमारे घर में पानी भरेगो ना हमारे पग टेकण के रस्तों में।
हम्म, हम्म।
तो आप देख सकते हैं यहाँ के जो हालात हैं वो किस प्रकार बद से बदतर बने हुए हैं। मैं पहले भी आपको दिखा चुका हूँ और अब एक बार फिर से आप देख सकते हैं। मैं अपने सहयोगी से कहूँगा कि वो आपको एक बार कैमरा पैन करके दिखाए कि आगे की तरफ के जो हालात हैं वो कैसे हैं और पीछे की तरफ भी आप देख चुके हैं और भी लोग हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी हम जानने की कोशिश करेंगे एक बार कि यहाँ के जो हालात हैं वो इतने किस कदर बिगड़े हुए हैं और जो आने जाने का जो मेन रास्ता है उसको आप देख सकते हैं किस हालात में वो रास्ता है। तो गांव बउआ के अंदर जब हम पहुँचे हैं तो यहाँ के जो हालात हैं वो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से बद से बदतर और कैसे हो चुके हैं गांव के हालात। तो क्या इसी प्रकार से गांव होने चाहिए, वो आपके सामने एक बहुत बड़ा सवाल है। सर आप बताएं ये ऐसे हालात कैसे हो रखे हैं?
ये सर जी पंचायत को दो तीन बार गाँव होता हर बार अनदेखी कर देते हैं। कोई भी एक बार आते हैं हो जाए हो जाएगा, बाकी बहुत भारी परेशानी है, आज तक कोई नहीं आता उसके बाद चले जाते हैं, एक बार आश्वासन देके फिर चले जाते हैं।
आप लोगों को क्या क्या समस्याएं हो रही हैं इससे?
हमेशा ये आम रास्ता है, आने जाने के लिए दिक्कत है, कहीं से कहीं से ये दो किलोमीटर घूम के आते हैं ना दल आता है, कहाँ से ठेली गाँव से घुमा के लाते हैं
जी। जी। ये रास्ता कहाँ जाता है?
ये रास्ता ऊंचत वाले रास्ते में जाता है गांव टू गांव जो रास्ता है बहुआ टू ऊंचत उस रास्ते में।
जी। तो आप देख सकते हैं गांव का ये
सभी इसी रास्ते से आवागमन इसी रास्ते से है जी।
कम से कम पाँच सौ लोगों की नफरी,
पाँच सौ लोगों की नफरी इसी रास्ते से आ जाती है
जी। बाबा आप बताएं क्या कहेंगे इस रास्ते के बारे में जो इतना बदतर हो चुका है?
हाँ, इसमें बहुत भारी परेशानी हो रही है
जी।
हम अपने घरों
सुबह शाम आप लोग यहाँ से निकलते होंगे तो बदबू भी आती होगी, और भी क्या क्या समस्याएं हैं, बीमारियां भी होती होंगी?
हाँ, खूब आप बदबू। बीमारी हुई थी और फिर अनाज दाना लाने बहुत भारी दिक्कत, हमें बहुत घूम काम है
जी। जी। तो आप देख सकते हैं गांव के जितने भी यहाँ पे हमारे साथ लोग मौजूद हैं उन सभी का यही कहना है। सर आप बताएं क्या क्या परेशानी है इससे?
भाई साहब यहाँ बहुत परेशानी है, यहाँ महामारी फैलने का डर है। देखो ये बूढ़ा आता जाता है, इसकी वो हो गया और ये यहाँ पर मेन रास्ता है, यहाँ खेत घर में हम नाच दाने लेते हैं और हमारे लिए बहुत परेशानी बनी हुई है। सरपंच आता है, कह देता है बनवाएंगे बनवाएंगे और फिर चला जाता है।
आपने कभी कहा है सरपंच को?
हाँ हमने कहा है, तो कई बार कहा है, दस ही बार कहा है, यहाँ पर आया भी है।
फिर क्या क्या कहता है?
कह एस डी एम भी आले कह के चला जाता है, बनवाएंगे, इसका हो रहा है फलाना का दिगड़ा वो करके चला जाता है। टोटल पूर्ति कोई जवाब नहीं देता, स्पष्ट।
तो आप देख सकते हैं कि साफ साफ जो गांव वालों का कहना है वो यही है कि सरपंच की तरफ से कोई जवाब दे ही लेने का कार्य नहीं किया जा रहा है। और इसी तरीके से जो पूरा रास्ता, ना सिर्फ ये रास्ता हमने पीछे भी आपको दिखाया, शमशान घाट की जो स्थिति थी वो भी हमने दिखाई, और उसके बाद जो प्लेग्राउंड में हम पहुंचे थे तो वो बच्चों ने अपने आप जो भी उसमें सुधार किया था वो अपने आप किया था। और उसके बाद में जो मंदिर वाले जोहड़ के पास हम गए थे, तालाब के पास गए थे, वहाँ की जो स्थिति थी वो भी आप देख पाए किस प्रकार बद से बदतर जो स्थिति थी वो हो रखी थी। और उसके बाद में आप देख ही सकते हैं कि यहाँ का जो रास्ता है वो भी हम आपको दिखा चुके हैं। तो इस प्रकार के जो गांव हैं।
उनको सुधारना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सरकार भी इस तरफ थोड़ा सा इनिशिएटिव ले और आगे की तरफ कदम बढ़ाए ताकि इन गांव वालों को का जो तकलीफ़ों का जो सामना है वो ना करना पड़े और इसी प्रकार से जो बीमारियां फैलने का खतरा हर वक्त बना रहता है उसको किसी प्रकार से कम किया जा सके और एक रिलीफ महसूस ये गांव वाले लोग कर सकें, इसके लिए सरकार को कदम उठाने चाहिए। और जो आसपास के जो सरपंच हैं उनको भी आप देख के जो आपके गांव का जो सरपंच आने वाले समय में बनने वाला है तो आप ये देखें कि वो आपके गांव के लिए क्या करने वाला है, क्या वो आपको नोट में ख़रीदता है या आपको पैसे में हर तरीके से किसी भी प्रकार अगर ख़रीदने की कोशिश करता है तो उसको आप वोट ना दें। एक ऐसे व्यक्ति को चुनें जो आने वाले समय में आपके काम आ सके या आपके गांव को किसी अलग मंजिल पर पहुंचा सके। मैं अपने सहयोगी अमित के साथ Amit Aman, State News Haryana.
खेल व शिक्षा दोनों पर अधिकार, बच्चे कर रहे हैं अपने सपने साकार। राव निहाल सिंह पब्लिक स्कूल, बच्चों के सर्वांगीण विकास का आधार।